Hello my dear students, how are you? I think आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे इस कोविड पेंडेमिक के दौरान। और एक नया और बीमारी आ गया है, बर्ड फ्लू। तो जो मेडिकल क्राइसिस है, आई होप आप सभी लोग उस मेडिकल क्राइसिस से दूर रहें, स्वस्थ रहें, अच्छे रहें। आज हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे over voltages due to lightning. Lightning क्या है इसके बारे में हम लोग स्टडी करेंगे और इन सब सारी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। ये जो टॉपिक है ये थर्ड मॉड्यूल थ्री में है, मॉड्यूल 3.2 आज है। पहला इससे हम लोग पहले स्टडी कर चुके हैं। ड्यू टू इंटरनल कॉजेज में हमने different types of over voltage generation देखा था या कॉजेज ऑफ ओवर वोल्टेजेस जो होता है उसके बारे में स्टडी किया। अब इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि generation of over voltages due to lightning या over voltages due to lightning या lightning के कारण जो ओवर वोल्टेजेस हो रहा है उसके बारे में हम लोग स्टडी करेंगे इसमें। So before we start my topic, I request you guys, if you are came in first time in my channel, please subscribe my channel. If you are the student of electrical engineering student, तभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अदरवाइज आपके किसी काम का नहीं है। हाँ, इंजीनियरिंग सेक्शन से है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि कुछ दिन बाद मैं रिक्रूटमेंट प्रोसेस भी लेके आऊँगा। जितनी सारी रिक्रूटमेंट होंगी उसके प्रॉपर आपको कैसी तैयारी करनी है, कौन-कौन से फॉर्म आएँगे आपके लिए government as well as private sector में, कहाँ कहाँ पे आपके लिए अपॉर्चुनिटीज आएंगी, उसके बारे में भी मैं डिस्कस करूंगा। But other than engineering students अगर आप देख रहे हैं, कोई बात नहीं, आप देखिए, अपने इन्फॉर्मेशन के लिए देख सकते हैं। साइंस के अगर स्टूडेंट है तो देख सकते हैं, कोई बात नहीं, बट आपको सब्सक्राइब करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इस पे सारे टेक्निकल टर्म्स आएंगे। And I also request the faculty members of department of electrical engineering across the country in any university, अगर आप कहीं पे फैकल्टी मेंबर है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने स्टूडेंट को ये चैनल जरूर शेयर करें, क्योंकि मैं टॉपिक वाइज डिस्कशन करता हूँ। मैं ये तो नहीं कह रहा कि I am the best, but मैं आपको ये बता दूं कि जो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चों को प्रिपरेशन करनी है, जो उनके सेमेस्टर एग्जामिनेशंस होते हैं, उसके लिए I think this is the first channel where you got the, uh, knowledge and the particular material on my slide as per as your syllabus. तो आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग टॉपिक वाइज मटेरियल मिलेगा मेरे चैनल पे, तो आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। उसके अलावा मैं आप सभी लोगों से यही कहता हूं कि if you are the student, please मेरे टॉपिक देखने के बाद आप जरूर इन सब बुक में से किसी एक बुक को जरूर रेफर करें उस कंसर्न टॉपिक के लिए। आपको इन सारे बुक्स में मिल जाएंगे, नहीं मिलेंगे तो आजकल ई बुक्स में भी अवेलेबल है, स्लाइड शेयर पे भी अवेलेबल है, वहां से भी आप देख सकते हैं। तो टॉपिक को स्ट्रॉन्ग करने के लिए जरूरी नहीं है कि मेरा लेक्चर ही सफिशिएंट आपके लिए होगा। You have to follow the different books to get the detail knowledge regarding this particular topics. मैं आपको सिर्फ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रिपरेशन कराता हूं कि अगर लॉन्ग लेंथ आंसर भी है, अगर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन भी आएगा तो आपको इजीली इसका आंसर आप लिख सकते हैं as per as the content given by me in my slides as well as my oral lecture. So guys, let's begin the topic and the topic is lightning. पहले हम लोग lightning के बारे में पढ़ेंगे, lightning क्या है।
Lightning क्या है? Electric discharge between cloud and earth, between clouds और between the charge centre of the same cloud is known as lightning. आप ये इमेज देख सकते हैं, आप इसमें देख रहे हैं कि क्लाउड एंड क्लाउड के बीच में है एंड क्लाउड एंड अर्थ के बीच में भी है। मैंने जो इमेज शो किया है, तो ये क्या होता है, जो जब चार्ज का वेरिएशन होता है पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज का ड्यूरिंग टू क्लाउड्स या क्लाउड टू अर्थ, तो उस टाइम पे ये इलेक्ट्रिकल डिस्चार्जेज होते हैं। इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि इसमें इतने पावरफुल इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होते हैं, करंट फ्लो होते हैं, जो आपके जो मीडियम है यहाँ पे बीच में, यहाँ पे डायइलेक्ट्रिक मीडियम क्या है, दो क्लाउड के बीच में या क्लाउड टू अर्थ के बीच में एयर है, तो एयर का जो डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होता है that will be break, वो ब्रेक हो जाता है और उस कारण से lightning फ्लैश ओवर आपको दिखते हैं और आपको साउंड सुनाई देता है। It's a huge spark and takes place when clouds are charged to such a high potential with respect to earth or a neighboring cloud that the electric dielectric strength of the neighboring medium destroyed. Dielectric medium यहाँ पे क्या है, मैं पहले ही डिस्कस कर चुका हूँ। Dielectric medium is the air. Air है इनके बीच में एक डायइलेक्ट्रिक मीडियम जो कि डिस्ट्रॉय हो जाता है। एयर का अगर डायइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ आप लोग देखेंगे नॉर्मली तो 21 केवी पर सेंटीमीटर के आसपास, उसी के आसपास नियर बाय होता है, जिसको हम लोग डायइलेक्ट्रिक ग्रेडियंट भी, इलेक्ट्रिक ग्रेडियंट भी बोलते हैं जनरली। Then क्या है, the friction between the air and the tiny particles of water causes the building up of charges. Actual में क्या होता है, जो आपका एयर है, वो जो फ्लो ऑफ एयर है as well as tiny particles of water. Tiny particles of water क्या है, जब आप लेंसेज से देखेंगे, जब ह्यूमिडिटी लेवल बढ़ता है तो एटमॉस्फेयर में आप देखते होंगे कि वाटर कंटेंट होता है। इसका सीधा सीधा एग्जांपल अगर आपको देखना हो कि एटमॉस्फेयर में पानी कितना है, तो आप सिंपल एक फ्रिज से एक पानी ग्लास कर लीजिए और उसको आप टेबल पे रख दीजिए, तो आपको जितना ज़्यादा ग्लास के सराउंडिंग वाटर कंडेंस्ड होगा उस हिसाब से आप पता लगा सकते हैं कि ह्यूमिडिटी लेवल क्या है। आपने देखा होगा इन this season of, जब रेनी सीजन होता है तो ग्लासेस के सराउंडिंग में बहुत सारा पानी कंडेंस हो जाता है। जनरली अगर ड्राई वेदर में देखेंगे तो आपको नहीं मिलेगा, विंटर में तो बिल्कुल भी कंडेंस्ड आपको होके नहीं मिलता है। When drops of water are formed, जब वाटर का ड्रॉप्स फॉर्म्ड होता है, the larger drops become positively charged. Obvious सी बात है, जो लार्जर ड्रॉप होगा उसमें पॉजिटिव चार्ज होगा and the smaller drops become negatively charge. तो जो स्मॉलर ड्रॉपलेट्स होते हैं उसमें निगेटिव चार्ज होता है, जो बिगर साइज का आपका होगा ड्रॉपलेट्स उसमें जो होगा वो पॉजिटिव चार्ज होगा। When the drops of water accumulate, they form cloud and hence cloud may possesses either a positive or negative charge. तो जब वाटर का ड्रॉप्स जो है वो सारा एक्यूमुलेट होता है एक साथ due to some chemical reaction in the environment, जो अदर अदर गैसेज अवेलेबल हैं, चाहे कार्बन डाइऑक्साइड हो या चाहे आपका कार्बन मोनोऑक्साइड हो या सल्फर ऑक्साइड हो या जो भी गैस नाइट्रोजन हो, उसके साथ जब वाटर ड्रॉपलेट्स एक्यूमुलेट होते हैं then it will create a cloud, एक क्लाउड बनाता है। और वो क्लाउड क्या हो सकता है, आइदर पॉजिटिवली चार्ज हो सकता है और either negatively charge, as per as the availability of the size of water droplets that will be decide कि these clouds are positively charged or these clouds are negatively charged.
Depending upon the charge of drop of water they contain. Obviously बात है कि अगर बिगर साइज के ड्रॉपलेट्स है then cloud is positively charged, and अगर स्मॉलर साइज का है तो वो निगेटिवली चार्ज होगा। आपने देखा होगा कभी-कभी बारिश होती है तो जो वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं उसकी साइज कभी मोटी होती है कभी पतली होती है। तो जब पतली है इसका मतलब वो निगेटिवली चार्ज है, और अगर वो क्लाउड का जो ड्रॉपलेट्स है वाटर ड्रॉपलेट्स अगर हेवी रेनफॉल हो रहा है, मोटे बाद वो हो रहे हैं, it means जो, जो वाटर जो क्लाउड है वो हमारा पॉजिटिवली चार्ज्ड है। अब जो हम लोग देखेंगे, अब हम लोग देखेंगे कि मैकेनिज्म ऑफ जो lightning है वो किस तरह से है, lightning किस तरह से बनता है। तो इसके बारे में पहला देखिए लिखा है, when a charged clouds passes over the earth, जब ये चार्जेज क्लाउड जो बादल है वो ओवर अर्थ के ऊपर से जब पास होता है, it induces equal and opposite charge on the earth. ये क्या करता है, इंड्यूस करता है इक्वल और अपोजिट चार्ज को ऑन the earth below. जो अर्थ नीचे है, अगर मान लो पॉजिटिवली चार्ज हमारा क्लाउड है तो अर्थ पे निगेटिव चार्ज बनाएगा, और अगर निगेटिवली चार्ज क्लाउड है तो अर्थ पे एक पॉजिटिव चार्ज बनाएगा, इक्वल, अ, उसका इक्वल, अ, क्वांटिटी का। जितना चार्ज क्लाउड में होगा उतना ही चार्ज अर्थ में होगा। As the charge acquired by the cloud increases, जैसे ही चार्ज उसमें क्लाउड में बढ़ने लगता है, the potential between cloud and earth increases. तो क्लाउड और अर्थ के अंदर जो पोटेंशियल है that will be increase, ये बढ़ने लगता है धीरे धीरे। And therefore gradient in the air increases, जो एयर में जो ग्रेडियंट है वो बढ़ने लगता है, ग्रेडियंट एयर ग्रेडियंट जो है वो इंक्रीज होने लगता है उसमें पोटेंशियल का। तो अब जनरली हम लोग जब डिस्कस करेंगे तो जनरली थ्री टाइप के मैकेनिज्म मैं स्टडी करूँगा कि कैसे जो हमारा है ये क्लाउड जनरेट होता है। अब इसमें इस वाले केस में आप देखिए, जब हमारा क्लाउड है, क्लाउड के साथ हमारा एक लेडर जो है वो जनरेट हो रहा है, आप देख रहे हैं। That ladder generally ये साइड स्ट्रीमर है, कहीं ये साइड में चला गया, इधर भी साइड में चला गया और स्टेप लेडर है, बट इसमें इतना सफिशियंट लेडर जनरेट नहीं हो पाता कि अर्थ तक रीच कर पाए। इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि इसमें जो करंट है in the ladder streamer is low, less than 100 ampere, इसमें लेस देन 100 एम्पियर होता है। इसके अलावा इसका जो it may be noted that current in the ladder streamer is low, less than 100 ampere, and its velocity of propagation is about 0.05% of the light, of the velocity of light. तो ये ल्यूमिनेंस भी नहीं होता है इसमें, ये दिखता भी नहीं है हमें, और मोस्टली मतलब 99% टाइम क्या होता है इस केस में, ये विजिबल नहीं हो पाता है, और विजिबल नहीं होने के साथ साथ ये क्या होता है, ये एटमोस्फेयर में ही रिलीज हो जाता है, मीन्स एटमोस्फेयर में ही खत्म हो जाता है, ये अर्थ तक रीच नहीं कर पाता है। तो इसलिए इसको हम लोग जनरली एक ऐसा चार्ज कह सकते हैं जो चार्ज पार्टिकल्स अर्थ तक नहीं पहुँच पाता है, and it's not so dangerous, ये ज्यादा डेंजरस नहीं होता। सेकेंड फॉर्मेशन ऑफ lightning देखिए आप, second formation, in many cases the ladder streamer continuous its journey towards earth. Continuous आप देख रहे हैं अर्थ की तरफ इसकी जर्नी हो रही है।
As the ladder streamer moves towards earth, it is accompanied by points of luminescence which travel in jumps giving rise to step ladders. तो ये स्टेप लेडर्स जो है इसको राइज हो जाता है। अब जो वेलोसिटी ऑफ स्टेप लेडर्स है that will be near by one upon six time of the light velocity. जो लाइट की वेलोसिटी होती है उसकी वन बाय सिक्स टाइम होता है इसकी वेलोसिटी। और इसका जो स्पीड होता है, अ, अगर आप स्टेप की बात करेंगे तो अगर स्टेप लेडर में स्टेप की बात करेंगे that will be one step से दूसरे स्टेप के बीच में जो डिस्टेंस होता है that will be 50 metres, 50 metre के आसपास होता है। और ये विजिबल होता है, फर्स्ट विजिबल होता है ये। तो इसमें क्या होता है, इट जो 50 मीटर स्टेप्स होता है, it may be noted that step ladders have sufficient luminancy, इसमें सफिशिएंट लुमिनेंसी होता है and gives rise to first visual phenomena of discharge. तो ये हमें first visual phenomena of discharge देता है इस वाले केस में। अब थर्ड केस हम लोग देखते हैं, the path of ladder streamer is a path of ionization and therefore of complete breakdown of insulation. तो आप जो ये देख रहे हैं ये पूरा का पूरा जो डायरेक्ट अर्थ में जा रहा है, इसका मतलब यहाँ पे कंप्लीट ब्रेकडाउन मैकेनिज्म हो रहा है, आयोनाइजेशन प्रोसेस हो रहा है। As the ladder streamer reaches near the earth, a return streamer shoots up from the earth. एक रिटर्न आप स्ट्रीमर देख सकते हैं जो कि ऊपर की ओर जाता है चार्ज को पकड़ने के लिए, चार्ज को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। ठीक है, to the cloud following the same path as the main channel of the downward ladder. जो जैसे डाउनवर्ड लेडर में आ रहा है उसके रिटर्न भी स्टीमर इसमें, अ, जनरेट हो जाता है, लेडर जनरेट हो जाता है। तो इसमें हम लोग क्या देखते हैं, this phenomena causes a sudden spark which we call lightning. इसमें पूरा का पूरा lightning अपने को दिखता है। With the insulating neutralization of much of the negative charge on the cloud, any further discharge from the cloud may have to originate from some other portion of it. तो इसमें क्या होता है, एक जगह जैसे ये हुआ, फिर इसके बाद एक कंडक्शन होना होता है, इसमें इस केस में ज़्यादा lightning होता है। आजकल जो आप लोग न्यूज में सुनते हैं कि यहाँ पे ज़्यादा थंडरिंग हो रहा है, सारा कुछ हो रहा है, तो उसमें यही होता है कि मोस्टली जब हमारा इस तरह का रिटर्न होता है, रिटर्न स्ट्रीमर्स जनरेट हो जाता है, उस टाइम पे ये काफ़ी डेंजरस हो जाता है ह्यूमन बीइंग के लिए। अमेरिका में कुछ ऐसे प्लेसेस हैं जहाँ पे आपने देखा होगा कि जो इंडिया के मैच चल रहे थे कुछ अमेरिका में स्टेडियम में, वहाँ पे मैच को कुछ देर के लिए रोकना पड़ा था क्योंकि वहाँ पे lightning से स्ट्रोक बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इस कारण से इसको होल्ड किया जाता है। तो नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग देखेंगे कि डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स जो इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है lightning के रिगार्डिंग, वो हम लोग देखेंगे।
तो अभी जो इसमें important points about lightning discharge, इसमें फर्स्ट पॉइंट क्या कहता है, lightning discharge which usually appears to the eyes as a single flash is in reality made up of number of separate stroke that travelled on the same path. तो नंबर ऑफ कई सारे स्ट्रोक्स होते हैं, बट हमें वो सिंगल स्पाइक्स दिखता है, बट वो सिंगल नहीं होता है, वो नंबर ऑफ स्ट्रोक्स होते हैं, उसको सेपरेटली हम लोग देखते रहते हैं। The interval between them varies from, जो इंटरवल होता है उसके बीच में, that will be varies from 0.0005 second to 0.5 second. Each separate strokes start as a downward leader from the cloud. वो डाउनवर्ड ही होता है क्लाउड से, अगर अर्थ की तरफ वो आ रहा है तो। It has been found that, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे कई बार वाइवा में और इंटरव्यू में ये चीजें पूछी जाएगी, उसमें आप ये पॉइंट जरूर नोट करिएगा। It has been found that 87% of all lightning strokes, जो 87% ऑफ lightning स्ट्रोक्स है, result from negatively charged cloud and only 13% originating from positively charged cloud. तो आप जो देख रहे हैं इसमें, जो इधर देख रहे हैं आप, इसमें आप क्या देख रहे हैं कि 87% जो lightning स्ट्रोक है वो किसके कारण हो रहा है, नेगेटिवली चार्ज के कारण, मतलब small particles of water droplets के कारण जो क्लाउड होते हैं वो, and only 13% are positively मतलब चार्ज्ड क्लाउड्स होते हैं। It has been estimated that throughout the world there occurs about 100 lightning stroke per second. ये भी पॉइंट आप नोट कर लीजिए, इंटरव्यू में कई बार पूछा जाएगा, जो आप lightning पढ़ते हैं ये lightning कितने टाइम होता है जनरली, तो आपको ये चीज याद रखना है कि 100 lightning पर सेकेंड का एवरेज है पूरे वर्ल्ड को अगर हम एक साथ काउंट करें। तो नेक्स्ट है lightning discharge may have current in the range of 10 kilo ampere to 90 kilo ampere. Means अगर आपसे कभी पूछ ले बाय डिफॉल्ट इंटरव्यू में कि lightning स्ट्रोक्स की करंट रेटिंग क्या होती है, तो उसमें आपको बताना है कि इसका current rating sir 10 kilo ampere to 90 kilo ampere तक होता है। नेक्स्ट जो हम लोग देखें, ये देखेंगे कि टाइप्स ऑफ lightning स्ट्रोक क्या है। जनरली दो टाइप के lightning स्ट्रोक्स होते हैं, तो दो टाइप के lightning स्ट्रोक्स में हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से होते हैं। टाइप्स ऑफ lightning स्ट्रोक की मैं अगर बात करूं तो generally two types. First is direct stroke. तो हम लोग पहले डायरेक्ट स्ट्रोक देखते हैं कि डायरेक्ट स्ट्रोक क्या है। In the direct stroke the lightning discharge is directly from the cloud to the subject equipment, example on overhead lines. जो हमारा ओवरहेड लाइन्स है उस पे आता है generally. From the line the current path may be over the insulators down the pole to the ground. आप देख रहे हैं इसके थ्रू ओवरहेड लाइन पे जाता है, ये ग्राउंड वायर्स लगे हुए हैं। जब हम आगे पढ़ेंगे प्रोटेक्शन सिस्टम तो वहाँ मैं स्टडी कराऊँगा आपको ये ग्राउंड वायर क्या होता है। ग्राउंड वायर के थ्रू टावर और टावर के थ्रू सीधा ग्राउंड जमीन में चला जाता है। The over voltages setup due to the stroke may be large enough to flash over this path directly to the ground. तो लार्ज दिखता है आपको, फ्लैश ओवर भी दिखेगा, सारा कुछ दिखेगा। तो जनरली जो डायरेक्ट स्ट्रोक होता है जनरली दो टाइप से होता है।
तो डायरेक्ट इसमें जब हम लोग देखेंगे पहले के बारे में जब हम बात करेंगे part A stroke A and stroke B की जब हम बात करेंगे तो स्ट्रोक ए में क्या होता है, जनरली आप देख रहे हो कि हमारा क्लाउड पॉजिटिवली चार्ज है, डायरेक्ट स्ट्रोक हुआ, lightning हो गई, ग्राउंड वायर पे आ गया और चला गया। अब सेकेंड केस में आप देखिए, सेकेंड केस में क्या होता है, सेकेंड केस में आप देख रहे हैं कि जनरली थ्री क्लाउड्स हमारे पास है, है ना। इसमें आप देख रहे हैं between the clouds as shown in figure, इसमें तो इसमें आप देख रहे हैं there are three points P, Q और आर, तीन क्लाउड्स है हमारे पास, are having between the clouds positive, negative and positive charge. Positive charge P में है, क्यू में आपका दिख रहा है निगेटिव चार्ज है और आर में आपका जो है वो पॉजिटिव चार्ज है। The charge on the cloud Q is bound by the cloud R. अब ये इसके थ्रू बॉन्ड होते हैं, क्यू और आर जो होते हैं एक साथ बॉन्डेड होते हैं। इस केस में क्या होता है, if the cloud P shift too near the cloud Q, अगर पी हमारा क्यू के नजदीक जाता है, शिफ्ट होता है, then lightning discharge will occur between them and charge on both these clouds disappear quickly. तो अगर ये इसके नजदीक जाएगा तो इन दोनों के बीच में एक फ्लैश ओवर होगा, एक lightning होगी, क्योंकि दोनों में आप देख रहे हैं पी और क्यू में अलग-अलग चार्जेस हैं। तो वो उसके कारण जो दोनों का जो एक्यूमुलेटेड या जो सम ऑफ चार्जेज होगा वो कहाँ रिलीज हो जाएगा, फिर आर में, है ना। The result is occur between them are charge on both these clouds disappear quickly. The result is that charge on cloud R suddenly becomes free and it then discharge rapidly on the earth ignoring tall objects. तो क्या होगा, जब इसका चार्ज बढ़ेगा तो ऑलरेडी क्यू और आर एक दूसरे के साथ हमने पहले ही बताया हुआ है कि क्यू और आर जो है वो क्या है, एक दूसरे के साथ चार्ज है, बॉन्डेड है। तो जैसे इसमें एक्सेस बढ़ेगा वो क्यू आर, आर के पास जो चार्जेस है वो फ्री हो जाएगा एंड फ्री उसके बाद सीधा वो ग्राउंड वायर पे आ जाएगा ट्रांसमिशन लाइन। तो ये आपके डायरेक्ट स्ट्रोक के एग्जाम्पल हैं। अब हम लोग देखेंगे कि टाइप्स ऑफ lightning स्ट्रोक में सेकंड जो है that will be the indirect stroke. Indirect stroke क्या होता है, it results from the electrostatically induced charge on the conductors due to presence of charge cloud. A positively charged cloud is above the line and induces a negative charge on the line by electrostatic induction. एक इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन होता है इनके बीच में, ये डायरेक्ट फ्लैश ओवर नहीं होता, इनडायरेक्ट फ्लैश ओवर इसीलिए इसको कहते हैं कि इस क्लाउड और इसके कारण एक बीच में इलेक्ट्रिसिटी, सॉरी, एक चार्ज मैकेनिज्म डेवलप हो जाता है। The induced positive charge leaks slowly to the earth via the insulators. तो ये क्या होता है, जो इंसुलेटर्स यहाँ पे हमारे लगे हुए इसके थ्रू अर्थ में स्लोली स्लोली जाता है। When the cloud discharge to earth और to another cloud, the negative charge on the wire is isolated as it cannot flow quickly to earth over the insulator. ये इजीली जमीन में नहीं जा पाता है। तो पॉजिटिव चार्ज आप देख रहे हैं इंसुलेटर के पास, और जो हमारा कंडक्टर वायर है ट्रांसमिशन लाइन के, इस पे एक निगेटिव चार्ज डेवलप हो जाता है। The result is the negative charge rushes along the line is both direction in the form of traveling waves. तो ये क्या होता है, दोनों तरफ मूव करता है, इस तरफ भी और इस तरफ भी, और that is in the form of travelling waves. Majority of surge due to indirect lightning stroke. तो जो सर्ज होता है, जो स्विचिंग सर्ज होता है, वो किसके कारण होता है? Due to indirect lightning stroke के कारण ही होता है ट्रांसमिशन लाइन में। जनरली lightning नहीं होती है तो भी आप देखते हो कई बार इस तरह के स्ट्रोक्स काउंटेड होते हैं lightning अरेस्टर पे, उसका कारण ही यही। और ये ज़्यादा डेंजरस है as compare to direct stroke. Clear है? अब हम लोग देखेंगे हार्मफुल इफेक्ट ऑफ lightning क्या है। तो हार्मफुल इफेक्ट ऑफ lightning की अगर मैं बात करूंगा तो इसमें पहला है the travelling waves produce due to lightning surge will shatter the insulator and may even wreck poles. तो जो हमारा पोल्स होता है और वो सारी चीजें होती है उसको बहुत ज्यादा डैमेज करता है ट्रेवलिंग वेव्स lightning के कारण जो होता है वो। If the travelling waves produce due to lightning hit the winding of a transformer और generator, it may cause considerable damage. तो क्या होता है, देखो किसी भी ट्रांसफार्मर की जो हम लोग बनाते हैं वाइंडिंग या अल्टरनेटर की जो हम लोग वाइंडिंग बनाते हैं, उस वाइंडिंग में क्या होता है, सबसे मेन चीज आपका वाइंडिंग के बीच में हम लोग एक इंसुलेशन प्रोवाइड कराते हैं। उस इंसुलेशन के बीच में एक प्रॉपर डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ हम लोग मेंटेन करके रखते हैं कि इस रेंज तक ये काम करेगा तो हमारा डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ इतना इसके बीच में मेंटेन है। But due to some problems उसके बाद क्या होता है, जो हमारा डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है वो डैमेज हो जाता है। तो डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ अगर हमारा डैमेज हो जाता है तो क्या होता है, आपका जो इंसुलेटर्स जो उसके वाइंडिंग के बीच में जो आइसोलेशन प्रोवाइड किया हुआ है वो डैमेज हो जाता है और वाइंडिंग हमारी जो है वो बर्न हो जाती है। The electric charge piles up against the transformer. This induces such an excessive pressure between the winding that insulation may break down. वही चीज मैंने अभी आपको बताया। Resulting in the production of arc once the insulation has broken down and an arc has been started by momentary over voltage. तो क्या होता है, उसके बीच में फ्लैश ओवर हो जाता है, आर्क डेवलप होता है और उस आर्क के कारण जो हीट होता है तो पूरा का पूरा जो मशीन है वो हमारा डैमेज हो जाता है। If the arc is initiated in any part of the power system by the lightning stroke, this arc will set up a very disturbing oscillation in the line. This may damage other equipment connected to the line. तो ये क्या होता है, जनरली हमारा जो सिस्टम है उसको टोटली अनबैलेंस कर देता है ये आर्क, ये जो सडनली जो एक ओवर वोल्टेज होता है ड्यू टू lightning. तो इस वाले लेक्चर में आपने देखा कि lightning क्या है, कैसे डेवलप होता है, वो मैंने आपको बताया। उसके बाद मैंने जो उसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो lightning के रिगार्डिंग हमें याद रखने हैं वो मैंने डिस्कस किया है। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि टाइप्स ऑफ lightning stroke क्या है। दो टाइप के जनरली lightning स्ट्रोक्स होते हैं। First one is direct direct stroke and second is indirect stroke. उसके बारे में हमने स्टडी किया और उसके बाद मैंने आपको बताया कि harmful effect of lightning stroke क्या है। तो नेक्स्ट लेक्चर जो हम लोग डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में इसके जो प्रोटेक्शन टेक्निक्स है lightning के, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कि प्रोटेक्शन अगेंस्ट lightning किस तरह से हम लोग कर सकते हैं, उसके बारे में नेक्स्ट में स्टडी करेंगे। I hope आप सभी ने इस पूरे वीडियो को अच्छे से देखा होगा, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने स्लाइड में दिए हैं आपने उसको नोट किया होगा। और I hope if such type of question came in your examination, you are sufficient matter to answer the question and get full marks in your university paper. So guys, wish you all the best. Last but not the, not the least, मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप Electrical Engineering के स्टूडेंट हैं, किसी भी ईयर में हैं, तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करें। और अगर आप फैकल्टी मेंबर हैं किसी भी यूनिवर्सिटी में across the country in the department of Electrical Engineering, तो प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने स्टूडेंट्स और कलीग्स के बीच में। So wish you all the best guys, thank you.